जय सिया राम। आप सभी का दिव्य ज्ञान परमार्थ में स्वागत है। देखिए, हर व्यक्ति, हर लोग धन की इच्छा रखते हैं। सभी चाहते हैं कि हमारे पास अधिक से अधिक धन हो, लेकिन प्रारब्धवश कोई करोड़पति होता है तो कोई रोडपति होता है। किसी के पास बहुत सा धन है तो किसी के पास दो वक्त खाने की रोटी भी नहीं है। तो हम आज आपको यह जो उपाय बता रहे हैं, इसमें अवश्य ही आपका जो धन है उसमें वृद्धि होगा, आपकी धन संपत्ति में वृद्धि होगा, लाभ होगा। आप बस जो मैं बता रहा हूँ इसको ध्यान से सुनिए और इसी हिसाब से आप करिए। अभी तक अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कृपया सब्सक्राइब कर दे और ऑल नोटिफिकेशन का बेल भी दबा दीजिएगा, क्योंकि इसी तरह से हमारे चैनल पर पे वीडियो अपलोड होते रहते हैं ताकि हमारा वीडियो आपको मिल जाए। इसलिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए और अधिक से अधिक लोगों के पास यह वीडियो शेयर भी करिएगा, भेजिएगा, क्योंकि हमारा यह जो वीडियो होता है यह कोई मन मुताबिक नहीं होता है कि हम जो कुछ भी मन में आए बता दिए, या जो होता है हम सब जो हमारे शास्त्रों में, हमारे ज्योतिष शास्त्र में, हमारे वैदिक शास्त्र में जो कुछ विधान विद्वानों द्वारा बताया गया है उसी को हम आपके सामने प्रस्तुत करते हैं। तो आज हम आपको बताएंगे कि आप अपने धन में वृद्धि कैसे करें। आप अगर यदि गरीब हैं तो आप अमीर कैसे बने। देखिए, कर्म प्रधान होता है, बिना कर्म के कुछ नहीं होने वाला है। कर्म हर व्यक्ति करना होता है, लेकिन क्या होता है कि किसी किसी के पास जो धन आना होता है, धन आने से पहले ही खर्चा तैयार हो जाता है। जो भी धन आता है उससे ज़्यादा हमारा खर्चा हो जाता है। कहीं ना कहीं किसी न किसी बहाने हमारा धन चला जाता है। एक कहावत है, आमदनी अठन्नी खर्चा रुपया। तो हमारे पास आमदनी कम होती है, खर्चा ज़्यादा होता है, इसके वजह से हमारे पास धन नहीं रुक पाता है। तो हम आप आज जो विधि बता रहे हैं, इस विधि को आप करेंगे तो अवश्य ही आपका धन कोष में वृद्धि होगा, आपके पास पैसे रुकने लगेगा, सेफ बचेगा। तो जो मैं बता रहा हूँ इसको आप ध्यान से सुनिए। आप एक नारियल लीजिए। नारियल जो है ये माता लक्ष्मी जी को बहुत ही प्रिय है, इसे श्रीफल भी कहा जाता है। इसीलिए क्योंकि यह माता लक्ष्मी जी को बहुत प्रिय है, तो आप एक नारियल लीजिए, जटा नारियल। उस जटा नारियल में कामिया सिंदूर से स्वास्तिक बना दीजिए।
कामिया सिंदूर से स्वास्तिक बना दीजिए। फिर उस नारियल की आप धूप, दीप, चंदन, अक्षत, रोली, पुष्प आदि से उसकी पूजा करिए, जिस तरह से आप कर सकते हैं, जो आपको ज्ञान है उस हिसाब से आप पूजा करिए। फिर उस नारियल को एक लाल कपड़े में बांध करके आप अपने जहाँ धन रखते हैं, जहाँ पर पैसे आदि रखते हैं, तिजोरी वगैरह जो भी कुछ आपके यहाँ है, जहाँ पर आप अपना पैसा कुछ सेफ बचा के रखते हो, बस उसी के साथ उस नारियल को रख दीजिएगा। अगर आप ऐसा करके रख देते हैं तो अवश्य ही आपका धन जो है धीरे धीरे बचने लगेगा। जो आपके यहाँ ज़्यादा खर्च हो रहा है, आपके यहाँ धन नहीं रुक पा रहा है, वो धीरे धीरे आपके पास धन रुकना रुकने लगेगा। तो इस तरह से आप करिए। और फिर पुनः मैं आपसे निवेदन करूंगा कि आप हमारे चैनल को अवश्य ही सब्सक्राइब करिए, क्योंकि हमारे चैनल पे इसी तरह से वीडियो आएंगे ताकि आपको मिलता रहे। इसलिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए और अधिक से अधिक लोगों के पास भेजिए भी। बस फिर मिलेंगे अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय सिया राम।